ठीक बात है। वीरेंद्र जी भी आ गए। भाई वीरेंद्र जी, आपको भी वकील वकील चाहिए तो अभी से बता दो। अच्छा ये बताओ, आपने तो कल खुलासा कर दिया था कि कपिल सिब्बल जा रहे हैं और आज आपकी बात सौ परसेंट सही निकली।
एक शायर ने लिखा कि मिला जो तुमसे तो एक शायर के दिल की धड़कनें बोली कि कई सदियों तलक अब कोई आजम नहीं होगा। तो ये चमत्कार उसी आजम नाम का है। आज अखिलेश यादव ने शिवपाल और आजम दोनों को खुश कर दिया और आजम खां अब जब कल या परसों सदन में आएंगे तो वो बैठेंगे और मुस्कुराएंगे।
हम्म।
ये बात तो देखिए साफ हो गई।
तो मतलब सौदेबाजी चल रही थी।
घाव पर जो मरहम लगाए वक्त पर, वही सबसे करीब होता है, वही सबसे उदार और वही प्यारा। तो आजम खां की जो चाहत थी शिवपाल यादव की, वो तो पूरी हुई। और SamajwadiParty में ये बात जरूर आती है कि वो अपनी जगह पर एक सीट उसने जो गंवाई, वो अपने किसी नेता को दे सकती थी। आप देखे होंगे कि राम गोविंद चौधरी जो नेता विपक्ष थे वो खाली हैं। अंबिका चौधरी जो एक बड़े पार्लियामेंटेरियन हैं, संसदीय मामलों के अच्छे जानकार हैं, वो भी जा सकते थे राज्यसभा। अरविंद सिंह जो कार्यालय सचिव हैं, एक बार राज्यसभा के मेंबर रहे हैं, चाहती तो SamajwadiParty उनको भेज सकती थी। लेकिन कपिल सिब्बल भी इस देश के कानून मंत्री रहे हैं, कई बार सांसद रहे हैं, वो बड़े विचारक हैं, अधिवक्ता हैं, वकील हैं। SamajwadiParty ने जो भी हो, अखिलेश यादव ने एक बड़ा दिल दिखाया है। एक निर्दलीय को नामांकन कराने वो आए। अब ऐसा क्यों हुआ कि वो सपा से ना नामांकन किए, निर्दलीय किए? हमारे यहाँ कहा जाता है कि भाई गुड़ खाओ, गुलगुला से परहेज करो। ऐसी दोस्ती, ऐसा त्याग किस काम का जहां पर अपना मूल दल ही शामिल ना हो। अखिलेश यादव राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनको अपनी पार्टी चलानी है, उनको तमाम निर्णय करने हैं। कपिल सिब्बल का निर्णय आज उसकी तुलना जयंत चौधरी से हो रही है। मैंने आपसे कहा था कि जयंत चौधरी राज्यसभा जाएंगे, चाहे सपा भेजे चाहे भाजपा। और अभी इकतीस तारीख तक नामांकन होना है, आज है पच्चीस तारीख। तो अभी क्या-क्या हो सकता है उत्तर प्रदेश में राज्यसभा के चुनाव की सियासत में, अभी पत्ते खुलेंगे। BJP अट्ठाईस, उनतीस, तीस में अपना नामांकन कराएगी और उसके पास अवसर है कि वो कोई चमत्कार कर दे। तो कुल मिलाकर बात इतनी है कि सियासत और जमीर दोनों के बीच कोई समानता नहीं है और जो जमीर रखता है वो सियासत में कामयाब नहीं हो सकता।
जी। जी वीरेंद्र जी।
कपिल सिब्बल कांग्रेस में क्या करते, वहाँ कुछ बचा नहीं था भाषण के अलावा। राज्यसभा की मेंबरी बहुत बड़ी बात है, इस देश में बहुत बड़े बड़े लोगों ने इसको पाने के लिए बड़े बड़े समझौते किए हैं, बड़े बड़ों का ईमान डोल जाता है, लेकिन जयंत चौधरी से अभी पर्दा उठना बाकी है। और अखिलेश ने भी होशियारी दिखाई कि एक नामांकन नहीं कराया, अभी एक कैरेट लटका के रखा है। हम लोग मान रहे हैं कि डिंपल यादव को नामांकन कराएंगे, लेकिन इकतीस तारीख तक उनके पास मौका है, वो किसी को कुछ भी करा सकते हैं। तो ये बात थोड़ी सी, और यही वजह है, देखिए आरएलडी जो है वो टीवी के डिबेट में कहीं आ नहीं रही है। उनके यहाँ मनाही है कि इधर बोले तो गए, उधर BJP के खिलाफ बोले तो गए, तो इसलिए अभी कहीं ना जाओ, चुपचाप बैठे रहो।
<laughs> ठीक है। <laughs> ठीक है।
कुल मिलाकर बात इतनी है, लेकिन इतना मैं ज़रूर कहूँगा
जी वीरेंद्र जी। हम्म।
कि कांग्रेस में बहुत सारे लड़ने वाले नेता नहीं बचे, पार्टी छोड़कर भाग गए, लेकिन गुरुजी बैठे हैं, संत महात्मा हैं प्रमोद कृष्णम जी, लेकिन इस देश में एक नेता और है, पी चिदम्बरम, जिस पर बहुत छापे पड़े, सीबीआई रोज जांच करती है, लेकिन कांग्रेस उन्होंने छोड़ी नहीं। तो ये भी एक बड़ी हिम्मत की बात है ब्रजेश जी। और ये सब परिस्थितियां हैं, अवसर के लिए लोग दुनिया में आते हैं।
जी।
अगर जमीर बेचे तो आदमी पैसा और पद दोनों प्राप्त कर सकता है, और आज के दौर की एक सच्चाई है। लेकिन इसका फौरी लाभ तो है, लेकिन आप इससे राजनीति में कोई नए आयाम, स्टैंडर्ड स्थापित नहीं कर सकते।
जी वीरेंद्र जी, कंक्लूड करें जी।
बहुत सारे लोग तलुआ चाट कर, बहुत सारे लोग लेट कर झुक कर राज्यसभा की मेंबरी लेते रहे हैं। एक साहित्यकार ने लिखा है कि मेरे लहजे में जी हजूर न था, इसके सिवा मेरा कोई कसूर न था। अगर पल भर को मैं भी बेजमीर हो जाता, यकीन मानिए मैं कब का वजीर हो जाता। और तरक्की की फसल हम भी काट लेते, और थोड़ा सा तलवा अगर हम भी चाट लेते।
वाह वीरेंद्र जी वाह, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत धन्यवाद आचार्य।